हेलो स्टूडेंट, मैं अनु सिंह आपकी मैथ्स की एजुकेटर। आज बात करने वाले हैं ट्वेल्थ का रिजल्ट। सबको पता है क्या कि बोर्ड का रिजल्ट कब डिक्लेयर होने वाला है? मई के फर्स्ट वीक में डिक्लेयर हो जाने वाला है। इसका रीजन भी सबको पता होगा कि यस मैम, रीजन ये रहने वाला है कि मई में हमारे इलेक्शन भी स्टार्ट हो रहे हैं और कहीं ना कहीं हमारे सीयूईटी के एग्जाम भी होने वाले हैं, तो कहीं ना कहीं हमें सेफ में रख के बोर्ड ने सोचा है क्या कि हाँ रिजल्ट अभी आपका डिक्लेयर कर देंगे पहले, ताकि प्रॉब्लम ना हो, चाहे सीयूईटी के एग्जाम से रिलेटेड हो चाहे आपके इलेक्शन से रिलेटेड हो। पर मैम बताने आपको ये आई है कि जो आपके पहले जो थे, पहले परसेंटेज बन के आते थे, अब सीजीपीए बन के आएंगे। ये न्यूज़ बहुत पुरानी है लेकिन हमें पता नहीं है, अवेयर नहीं है, तो उसके बारे में बस थोड़ा आपको, तो मार्किंग सिस्टम में जो बदलाव किया गया था वो क्या किया गया है वो हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। देखो ये बिल्कुल फेक न्यूज़ नहीं है, पूरा आपको सामने दिखाया जा रहा है। देखो ये आया हुआ है क्या, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड कक्षा दसवीं और बारहवीं की परीक्षा फरवरी में होनी थी, हो गई, ठीक है। शामिल होने वाले स्टूडेंट को डिवीजन या रैंक नहीं दी जाएगी, बल्कि क्या दी जाएगी उनको, सीजीपीए दी जाएगी। क्या दी जाएगी? सीजीपीए दी जाएगी। क्या होता है मैम ये सीजीपीए, अभी बताते हैं आप लोग को, थोड़ा सा वेट कीजिए, ठीक है। अब सीजीपीए क्या होता है बच्चा, थोड़ा सा इसके बारे में समझेंगे। और ये जो न्यूज़ था ये आपका दिसंबर में ही आ गया था 2023 में, कहीं ना कहीं पता नहीं है बहुत बच्चों को सीजीपीए होता क्या है, ठीक है। आ जाओ, सबसे पहले बात करेंगे सीजीपीए होता क्या है। What is CGPA? Cumulative grade point average होता है। मतलब एवरेज का मतलब क्या होता है मैम? एवरेज मतलब होता है, मान लो कि अगर दस नंबर्स, कुछ दस एवरेज डाटा दिए हुए हैं, दस डाटा को ऐड करके और दस से डिवाइड कर दिया, एवरेज निकल गया। उसी तरह अगर मान लो तुम ट्वेल्थ में हो, तुम्हारे पांच सब्जेक्ट्स हैं, तो पांच सब्जेक्ट्स जो हैं आपके उनको ऐड करके जो मार्क्स आए हैं उनको ऐड करके और उन पांच से डिवाइड कर दिया तो आपका सीजीपीए निकल जाता है। सीजीपीए में आपके इंटरनल जो भी टेस्ट होते हैं उनके मार्क्स भी ऐड होते हैं, याद रखिएगा। जो भी इंटरनल आप टेस्ट देते हो उसके मार्क्स भी ऐड होते हैं। देखिए ये पॉइंट कहीं यहाँ पे अभी लिखा होगा, देखिए दिखाते हैं हम आप लोग को। डिस्टिंक्शन या रैंक नहीं दी जाएगी सीबीएसई मार्कशीट पर, परसेंटेज भी नहीं लिखे होंगे, सीधे सीधे क्या लिखा होगा, सीजीपीए लिखा होगा आपके आ, इस पे, ठीक है। अपडेट है, अच्छी अपडेट है, आप लोगों के बारे में खुशखबरी भी हो सकती है, बैड न्यूज भी हो सकता है, लेकिन ये तो परसेंटेज पे डिपेंड करेगा, मार्क्स पे डिपेंड करेगा आपके, ठीक है। आ जाओ यहाँ देखो, इसमें इंटरनल टेस्ट के मार्क्स भी शामिल किए जाएंगे। इस बात का ध्यान रखिए कि grade point range range of marks के हिसाब से दिए जाते हैं, ठीक है। ग्रेड पॉइंट जो है वो रेंज ऑफ मार्क्स के हिसाब से दिए जाते हैं, ये आपका है। कैसे निकालते हैं देखो, हमने क्या कहा, मान लो आपके पांच सब्जेक्ट्स हैं, कितने हैं, पांच में, पहले में सात है, दूसरे में आठ है और दूसरे में आठ है, नौ है, ये हमारे मार्क्स हैं। टोटल मार्क्स दस में से निकाला, कितने टोटल कुल ग्रेड पॉइंट चालीस आए, कितने आए, कुल ग्रेड पॉइंट हमने ऐड किया चालीस मार्क्स आए। हमें कितने में से आए हमें उससे फर्क नहीं पड़ता। हमने क्या किया, हमारे पास पांच सब्जेक्ट है, पहले में हमने सात पाया, इसमें हमने आठ पाया, इसमें हमने आठ पाया, हमने क्या किया, इसको हमने ऐड कर दिया, तो टोटल हमारे कितने मार्क्स बन रहे, हमारे ग्रेड पॉइंट बन रहे टोटल फोर्टी। अब इन फोर्टी को हमने क्या कर दिया, फाइव से, क्योंकि फाइव सब्जेक्ट्स था तो हमने फाइव से डिवाइड कर दिया, तो कितने हमारे बन रहे सीजीपीए, एट बन रहा है। कितना बन रहा है, एट, एट बन रहा है। इसका मतलब है कि आप कितने परसेंटेज के बीच में लाई करते हैं ये बताते हैं, आ जाओ।
आ जाओ। देखो, जब भी आपका ग्रेड पॉइंट टेन होगा मतलब आपका मार्क्स 91 से 100 के बीच में आएगा मतलब आप 95 परसेंट के बीच में आ रहे हो। अगर आपका ग्रेड पॉइंट नाइन आ रहा है मतलब आप 81 से 90 के बीच में आ रहे हो, आपका जो ग्रेड पॉइंट बनेगा, ठीक है, परसेंटेज बनेगा, वो 85 पॉइंट समथिंग बनेगा। अगर आपका ग्रेड पॉइंट एट आ रहा है तो आप 71 से 80 के बीच में आ रहे हो, मतलब आपका परसेंटेज 76 बनेगा। अगर आपका ग्रेड पॉइंट सेवन आ रहा है मतलब आप 61 से 70 के बीच में आ रहे हो, आपका परसेंटेज 66.5 बनेगा, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अगर ग्रेड पॉइंट सिक्स आ रहा है तो आपका मार्क्स जो है वो 51 से 60 के रेंज में आ रहा है, मतलब आप 57। सबसे खराब ग्रेड पॉइंट क्या है, पांच, जिसका पांच आ रहा है मतलब वो 41 से 50 के बीच में आ रहा है और उसका जो परसेंटेज बन रहा है वो 47.5 बन रहा है। पहले क्या था, 33 पे हम पासिंग मार्क्स होता था 33%। अब देखो जिसका 5 से कम आएगा भाई, मतलब सोच लो उसका तो फिर गर्क है, जिंदगी गर्क है, अब क्या ही बोला जाए, ठीक है। अब ये तो आपका था कि हाँ इस बार से आपका परसेंटेज ना आके आपका सीजीपी आएगा। ये सिर्फ यहाँ पे भी नहीं है, आपको यहाँ पे भी दिखेगा। देखो आपको यहाँ पे भी दिखेगा, अमर उजाला में दिखेगा क्या कि सीजीपीए क्या है। आप Board Exam में डिवीजन और डिस्टिंक्शन की जगह मिलेगा, जानिए कैसे कैलकुलेट करें। ये मैंने आपको बता दिया कैसे कैलकुलेट करना। जितने सब्जेक्ट्स है उनके मार्क्स ऐड कीजिए, डिवाइड कीजिए और जो आ रहा है वो आपका ग्रेड पॉइंट होगा। क्लियर हुआ? ठीक है, आ जाओ। अब ये सब तो ठीक है, पेपर मार्क्स तो आ जाएगा, सीजीपी आए, परसेंटेज आए, व्हाटएवर जिसमें भी आए कोई फर्क नहीं पड़ता आप, क्योंकि देखो अगर आपका 91% आना होगा, 95% आना होगा, इसका मतलब आप नौ जो सीजीपी है उसके बीच में आ रहे हैं, मतलब आप 91 और 100 के बीच में लाई कर रहे हैं, मतलब आपका 9 सीजीपी आ रहा है, इसका मतलब आपका 90 एबव परसेंट बन रहा है। ये आपके दिमाग में रखना, परसेंटेज चाहे जो भी बने, सीयूईटी आपको हर परसेंटेज पे 60 प्लस है तो अब देखो कहीं कहीं पे आ, किसी किसी यूनिवर्सिटी में परसेंटेज का खेल है कि हाँ वो अपने परसेंटेज के लिए उन्होंने एक एलिजिबिलिटी रखा है, अदरवाइज आपका 60 प्लस है तो आपको हर यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल जाएगा आराम से सीयूईटी के थ्रू। जो भी हुआ सो हो गया, अब अपने आगे करियर पे फोकस करो। इसीलिए सीयूईटी नहीं बिगाड़ना है, ट्वेल्थ बिगड़ा भी है थोड़ा बहुत तो कोई बात नहीं, उसको अपने ग्रेजुएशन से सुधारेंगे। हम कहते हैं ना हमारा आज और हमारा अगर कल खराब हुआ है तो आने वाला भविष्य उसको बदल सकता है, हमें खुशियां दे सकता है। तो आज ही खुद को, आज ही खुद को, खुद को एम बैच में इनरोल करो, क्योंकि देखो सेल लाइव चल रहा है बहुत रामनवमी की उस पर, तो आज ही खुद को एम बैच में ज्वाइन करो और 21% का जो सेल चल रहा है आओ और एम प्लस बैच में खुद को इनरोल करो। और मैक्सिमम देखो अभी ये 15% का है, ठीक है, अभी सेल लाइव हो जाएगा, अनु 20 कोड लगाओगे, अनु 20 कोड लगाओगे तो अभी ये 17% का है, अभी क्या है ये 17% का है, तो अभी सेल लाइव होने वाला है। जब आप लगाओगे इस वीडियो को, जब इस वीडियो को, जब, जब आप इस कोड को लगाओगे, जब आपको ये वीडियो मिलेगा तो छह तारीख, सोलह तारीख को शाम से लेके सत्रह तारीख तक पूरा आपका सेल चल रहा है। शाम को छह बजे सोलह तारीख से लेके सत्रह तारीख तक पूरा रामनवमी का सेल चल रहा है। 21% का आपको डिस्काउंट मिलने वाला है। तो अभी आपको ये मिल रहा है, लेकिन आप जब लगाओगे अनु 20 कोड तो आपको 21% का डिस्काउंट मिलेगा 17 की जगह। तो देर मत कीजिए, ड्रीम पूरा करना है तो हमारे साथ जुड़िए प्रैक्टिस बैच में, हम आपको प्रैक्टिस भी कराएंगे, सारी चीज़ें वहाँ मिलने वाली है। थैंक यू सो मच, मिलते हैं बैच में। और सीजीपीए आए चाहे परसेंटेज आए, मार्क्स आपका होगा, सर्टिफिकेट आपका होगा और करियर भी आपका होगा। Thank you so much.